हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 6 अक्टूबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम इंपॉर्टेंट टॉपिक को रिवाइज करते हैं। तो उत्तर प्रदेश के एक जिला एक उत्पाद, इसको हम रिवाइज करेंगे। तो आगरा का एक जिला एक उत्पाद क्या है? तो चमड़ा उत्पाद और स्टोन या मार्बल से निर्मित सभी हस्तशिल्प उत्पाद। अमरोहा का क्या है? तो वाद्य यंत्र यानी ढोलक और रेडीमेड गारमेंट। अलीगढ़ का है ताले एवं हार्डवेयर एवं मेटल हैंडीक्राफ्ट। औरैया का दूध प्रसंस्करण में देसी घी। आजमगढ़ की बात करें तो काली मिट्टी के कला कलाकृतियां, ये आजमगढ़ का एक जिला एक उत्पाद है। अंबेडकर नगर वस्त्र उत्पाद, अयोध्या से गुड़ को जो है ओडीओपी के तौर पर चुना गया है। अमेठी से तो याद रखेंगे मूंज उत्पाद को। अगला है डिस्ट्रिक्ट बदायूं, तो बदायूं से जरी जरदोजी उत्पाद को चुना गया। बागपत से होम फर्निशिंग को, बहराइच से गेहूं डंठल हस्तकला उत्पाद और खाद्य प्रसंस्करण। बरेली से जरी जरदोजी और बांस के उत्पाद, याद रखेंगे बांस के उत्पाद किस जिले का है? तो बरेली का है। बलिया से है बिंदी उत्पाद, बस्ती से काष्ठ कला एवं सिरका उत्पाद, बलरामपुर से खाद्य प्रसंस्करण दाल है और भदोही से कालीन। ये कुछ उत्तर प्रदेश के कुछ जिलों के ओडीओपी थे, एक जिला एक उत्पाद थे और उम्मीद करता हूँ ये आपको याद हो गए होंगे। कल के वीडियो में आपको जो और ज़िले बचे हुए हैं उत्तर प्रदेश के उनको हम ओडीओपी रिवाइज कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का सेशन। तो आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश defence industrial corridor का मुख्य नोडल अधिकारी किसे नियुक्त किया गया? Option number A correct, R K S Bhadauria को। अगला है P F C V O W book award में हिंदी नॉन फिक्शन श्रेणी में किस पुस्तक को पुरस्कार मिला? तो जीते जी इलाहाबाद को। दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट एट मंथ की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इसकी PDF ebook डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निजी क्षेत्र की फर्मों ने राज्य के हरित ऊर्जा क्षेत्र में लगभग कितने करोड़ रुपए का निवेश करने का प्रस्ताव दिया है? तो लगभग उन्नीस हजार करोड़ रुपए का। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में 400 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? तो याद होगा आपको Rohit Sharma, option number B इसका करेक्ट होगा। अगला है, हाल ही में उपचुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो अजय भादु को। अगला है, भारतीय वायुसेना में शामिल किए गए पहले made in India light combat helicopter का नाम क्या है? तो इसका नाम रखा गया है प्रचंड।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अडानी ग्रीन ने दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र भारत के किस राज्य में शुरू किया? तो ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट होगा सी, राजस्थान में। अगला है, हाल ही में किसे महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये जो पुरस्कार है वो किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है डॉक्टर आलोक सक्सेना को। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होगा। अगला है, हर स्टार्ट किस विश्वविद्यालय द्वारा एक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म बनाया गया? तो गुजरात विश्वविद्यालय द्वारा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, ग्वाटेमाला में आयोजित मेड इन इंडिया शो प्रदर्शनी में राज्य के किस जिले के होम डेकोर और होम फर्निशिंग उत्पाद को प्रदर्शित किया गया? तो ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट होगा डी, यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा मुरादाबाद। दोस्तों हस्तशिल्प निर्यात संवर्धन परिषद ग्वाटेमाला में मेड इन इंडिया शो का आयोजन कर रहा है। भारतीय उच्चायोग की मदद से आयोजित की गई इस ट्रेड शो प्रदर्शनी में मुरादाबाद, जो उत्तर प्रदेश का मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट है, तो यहाँ से होम डेकोर और होम फर्निशिंग उत्पादों को प्रमुखता के साथ प्रदर्शित किया गया है। ट्रेड शो में अगर देखा जाए तो भारतीय कला से और भी और भी कई सारे जो शिल्प है और जो भारतीय कला है और जो भारतीय हस्त निर, हस्तशिल्प निर्माताओं और जो निर्यातक हैं उनके और भी उत्पादों को वहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। तो यहाँ से याद रखेंगे कि उत्तर प्रदेश का जो मुरादाबाद का होम डेकोर और होम फर्निशिंग उत्पाद है, इनको भी वहाँ पर प्रदर्शित किया गया है और इसे काफ़ी प्रमुखता से प्रदर्शित किया गया है। तो याद रखेंगे कहाँ पे हस्तशिल्प निर्यात संवर्धन परिषद ग्वाटेमाला में जो मेड इन इंडिया शो का आयोजन किया जा रहा है उस दौरान। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किस जिले में हाल ही में पहली एस्ट्रोनॉमी लैब यानी कि खगोलीय प्रयोगशाला का शुभारंभ किया गया? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, झांसी। झांसी जिले में पहली एस्ट्रोनॉमी लैब, तो इसका जो है शुभारंभ किया गया है। जो जिलाधिकारी हैं झांसी के रविंद्र कुमार, उन्होंने जिले के विकास खंड मोठ की बमरौली ग्राम पंचायत की कंपोजिट प्राथमिक विद्यालय में खगोलीय वेधशाला, इसका नाम क्या रखा गया तो जय विज्ञान, तो इसका जो है विधिवत लोकार्पण किया है। तो याद रखेंगे कहाँ पे, झांसी में, और झांसी में कहाँ पर, तो मोठ की बमरौली ग्राम पंचायत की कंपोजिट प्राथमिक विद्यालय में इसे जो है विधिवत इसका लोकार्पण किया गया है। इससे क्या होगा, तो छात्रों को लैब के सहारे पढ़ाई करने में आसानी मिलेगी और छात्रों की उज्जवल भविष्य के लिए जो एस्ट्रोनॉमी लैब है इसका निर्माण किया गया है। और इसी तरह से जनपद में लगभग 40 विद्यालयों में खगोलीय वेधशाला के जो वेधशाला डीएमएफ के माध्यम से बनाई जा रही हैं, यानी और भी खगोलीय वेधशाला जो है वहाँ पे जो प्रयोगशाला हैं वो बनाई जाएंगी। तो याद रखेंगे आप, झांसी जिले में पहली जो एस्ट्रोनॉमी लैब है खगोलीय प्रयोगशाला, इसको जो है शुभारंभ किया गया है। और दोस्तों खगोलीय प्रयोगशाला क्या होती है, तो जो खगोलीय प्रयोगशाला है यहाँ पर पृथ्वी और इसके अलावा जो वायुमंडल है इससे संबंधित जो भी घटनाएं वहाँ पर जो है इसका परीक्षण किया जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य पुलिस के विशेष अनुसंधान दल का नाम बदलकर क्या रखने का निर्णय लिया? तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट हो जाएगा, राज्य विशेष अनुसंधान दल। दोस्तों यूपी में जो एसआईटी है, आप लोगों ने कई बार नाम सुना होगा एसआईटी। जो एसआईटी है इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है विशेष अनुसंधान दल, यानी कि स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम। तो जो एसआईटी है, एसआईटी का अब नाम बदल दिया जाएगा और इसे अब क्या कहा जाएगा? तो एसएसआईटी इसका नाम कर दिया गया है। यानी इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? तो स्टेट स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, ये इसका नाम हो गया है। तो ध्यान रखेंगे आप, एसआईटी, आप लोगों ने कई बार सुना होगा कि एसआईटी की जांच की मांग आती है, तो वही एसआईटी है और इसका नाम बदला गया है, एसएसआईटी इसका नाम हो गया है। सोमवार को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा विशेष अनुसंधान दल यानी एसआईटी का नाम बदलकर राज्य विशेष अनुसंधान दल यानी एसएसआईटी उत्तर प्रदेश किए जाने का निर्णय लिया गया। और अब इसे जो है किस नाम से जाना जाएगा? तो स्टेट स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम के नाम से इसे जाना जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में साल 2022 के लिए फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी यानी Alain Aspect, John F Clauser और एंटोन जिलेंगर को। दोस्तों 2022 के लिए फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार की घोषणा की गई है और 2022 में जो नोबेल पुरस्कार है फिजिक्स के क्षेत्र में यानी भौतिकी के क्षेत्र में वो किसे दिया गया है? तो तीन व्यक्तियों को जो है संयुक्त रूप से दिया गया है। नाम क्या है? तो याद रखेंगे Alain Aspect, John F Clauser और एंटोन जिलेंगर। इनको जो है संयुक्त रूप से 2022 का भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों ये इन्हें क्यों दिया गया है? तो उन्होंने उलझे हुए फोटॉनों के प्रयोगों के लिए बेल असमानताओं के उल्लंघन की स्थापना और अग्रणी क्वांटम इंफॉर्मेशन साइंस के लिए ये पुरस्कार जीता है। वहीं 2021 का भी याद रखेंगे, कई बार पिछला पूछ लिया जाता है, तो 2021 में जो भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था वो किसे मिला था? तो जियोर्जियो पेरिसी, क्लॉस हेसलमैन और स्क्यूरो मनावे को ये पुरस्कार दिया गया था साल 2021 में। 2022 का याद रखेंगे, इस 21 का भी याद रखेंगे। और दोस्तों 2022 में जो अभी नोबेल पुरस्कार दिया गया था किस क्षेत्र में? चिकित्सा के क्षेत्र में, तो वो किसे दिया गया था? तो नाम याद होगा आपको, स्वांते पेबो। स्वांते पेबो को जो है चिकित्सा के क्षेत्र में 2022 में नोबेल पुरस्कार दिया गया। अगला क्वेश्चन है, 2022 की राष्ट्रीय खेलों में अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में अंतिम पंघाल ने कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक। यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं। राष्ट्रीय खेल 2022 में अंडर 20 कुश्ती प्रतियोगिता में महिलाओं के तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में जो अंतिम पंघाल हैं इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है।
ये हरियाणा से संबंधित हैं अंतिम पंघाल, और इन्होंने अगस्त में अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती जो चैंपियनशिप हुई थी उसमें इन्होंने मेडल जीता था और उसमें ये जो है ऐसा करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई थी। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। और दोस्तों जो अंतिम पंघाल है इन्होंने किसको हराया है? तो मध्य प्रदेश की प्रियांशी प्रजापति को इन्होंने हराया है। और इसके अलावा जो गुजरात की हिना खलीफा है और महाराष्ट्र की स्वाति संजय, इन्होंने महिलाओं के तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक जीता है। तो ये भी आप नाम याद रखेंगे। अंतिम पंघाल ने कौन सा मेडल जीता? स्वर्ण पदक जीता है कुश्ती प्रतियोगिता में महिलाओं के तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में। अगला क्वेश्चन है, विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो जो विश्व शिक्षक दिवस है ये पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा। दोस्तों हर साल शिक्षक दिवस, जिसे अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस भी कहा जाता है, विश्व शिक्षक दिवस और अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस, ये जो है हर साल पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है। और ये क्यों मनाया जाता है? तो शिक्षकों को छात्रों के प्रति उनके योगदान को चिन्हित करने, धन्यवाद देने और सम्मान करने का ये दिन है। इसे कब घोषित किया गया था? तो यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ चौरानवे में पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस के रूप में घोषित किया गया था। और साल 2022 की थीम क्या है? तो वो भी याद रखेंगे, the transformation of education begins with teachers. ये जो है थीम रही है 2022 की विश्व शिक्षक दिवस की। दोस्तों इसके साथ ही आप याद रखेंगे कि हमारे देश में जो राष्ट्रीय शिक्षक दिवस है वो कब मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है पाँच सितंबर को, उसे भी याद रखेंगे। और किसके जन्म दिवस पर? तो जो सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे उनके जन्म दिवस पर ये मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के चुनाव आयोग ने किसे नेशनल आइकॉन बनाया? तो इसका जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो होगा option number A, Pankaj Tripathi को। दोस्तों जो अभिनेता पंकज त्रिपाठी हैं इन्हें जो है भारत के चुनाव आयोग का नेशनल आइकॉन बनाया गया। उन्हें युवा मतदाताओं के बीच जागरूकता पैदा करने के लिए चुनाव आयोग ने साथ जुड़ने के लिए सम्मान के लिए चुना गया है। और ये जो घोषणा है वो मुख्य चुनाव आयुक्त ने की है। तो याद रखेंगे आप, अगर पूछा जाता है कि भारत के चुनाव आयोग का नेशनल आइकॉन किसे बनाया गया, तो ये बनाया गया है अभिनेता पंकज त्रिपाठी को। और दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त तो कौन है वर्तमान में? तो आपको याद होगा कल की वीडियो में आपको बताया था, जो राजीव कुमार हैं ये मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, तो ये नाम याद रखेंगे। और जो इलेक्शन कमिश्नर हैं वो कौन है? तो अनूप चंद्र पांडे ये इलेक्शन कमिश्नर हैं। अगला क्वेश्चन है, बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार 2022 के लिए किसे चुना गया है? तो इसके लिए चुना गया है डॉक्टर माधव हाडा को। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट होगा। दोस्तों जो बिहारी पुरस्कार है ये किसके द्वारा दिया जाता है? तो यहाँ पर देखेंगे के के बिरला फाउंडेशन की ओर से जो है ये दिया जाता है। और साल 2022 में जो बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार है ये किसको दिया गया है? तो ये आप याद रखेंगे नाम अच्छे से, डॉक्टर माधव हाडा को ये पुरस्कार दिया गया। अब दोस्तों ये जो पुरस्कार है ये इन्हें क्यों दिया गया है? तो जो डॉक्टर हाडा हैं इनको जो है हिंदी में प्रकाशित उनकी जो आलोचना कृति है पचरंग चोला पहर सखी री, ये कृति आप याद रखेंगे, इसी के लिए जो है इन्हें बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार दिया गया है। ठीक, याद रखेंगे। दोस्तों ये जो इनकी पुस्तक है ये कब प्रकाशित हुई थी डॉक्टर हाडा की? तो ये 2015 में प्रकाशित हुई थी पुस्तक और अब जो है इसके लिए ये बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार इन्हें दिया जा रहा है। अब यहाँ पर बात करें कि जो बिहारी पुरस्कार है ये है क्या और ये किसे दिया जाता है, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में ये पुरस्कार स्थापित हुआ था और ये जो पुरस्कार है सिर्फ और सिर्फ राजस्थान से ताल्लुक रखने वाले व्यक्तियों को दिया जाता है। जो राजस्थान से संबंधित लेखक हैं उनको ही ये दिया जाता है। अब राजस्थान से संबंधित कैसे, कि या तो वो सात साल से अधिक राजस्थान में रहे हों या इसके अलावा वो राजस्थान के मूल निवासी हों, यानी कि कह सकते हैं कि राजस्थान से जो संबंधित लेखक हैं उन्हीं को जो है बिहारी पुरस्कार दिया जाता है। दोस्तों ये जो पुरस्कार है ये हर साल हिंदी और राजस्थानी भाषा में प्रकाशित कृति के लिए दिया जाता है और इस पुरस्कार में क्या दिया जाता है तो ढाई लाख रुपए इसमें दिए जाते हैं और एक ताम्र फलक दिया जाता है। तो यहाँ से आपको अच्छे से याद रखना है, नाम से बिहारी पुरस्कार है लेकिन ये राजस्थान से ताल्लुक रखने वाले लेखकों को दिया जाता है। तो याद रखेंगे जो बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार है वो किसे दिया गया, तो डॉक्टर माधव हाडा को। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री महासंघ के उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ऑप्शन नंबर यहां पर करेक्ट हो जाएगा सी, ए के अनिल कुमार को। इसरो में जो वरिष्ठ वैज्ञानिक हैं ए के अनिल कुमार, इन्हें जो है हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री महासंघ के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया। वर्तमान में जो ए के अनिल कुमार हैं ये एसोसिएट डायरेक्टर के रूप में कार्यरत हैं। कहाँ पे? इसरो में। यहाँ पे क्या होगा, इसरो में। उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापित अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री महासंघ ये बहत्तर देशों में 433 सदस्यों के साथ दुनिया का अग्रणी अंतरिक्ष प्रोन्नति निकाय है। तो याद रखेंगे आप, जो अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री महासंघ है इसका उपाध्यक्ष जो है किसे नियुक्त किया गया है, तो इसरो के जो वरिष्ठ वैज्ञानिक हैं ए के अनिल कुमार, इन्हें जो है इसका उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया। तो इनका नाम अभी चर्चा में याद रखेंगे। दोस्तों इसरो की अगर हम बात करें तो इसरो का full form Indian Space Research Organisation. ISRO की स्थापना तो 15 अगस्त 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो की स्थापना हुई। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो बेंगलुरु में इसरो का हेडक्वार्टर है। और इसरो के जो चीफ हैं वो कौन है, तो एस सोमनाथ, ये जो है इसरो के चीफ हैं। इनका नाम याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, साल 2022 का संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी का प्रतिष्ठित तानसेन पुरस्कार किसने जीता, तो ये जीता है एंजेला मर्केल ने। दोस्तों 4 अक्टूबर 2022 को पूर्व जर्मन जो चांसलर हैं एंजेला मर्केल, इन्होंने जो है संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी का प्रतिष्ठित जो पुरस्कार है नानसेन पुरस्कार, ये इन्होंने जीता है। और दोस्तों ये नानसेन पुरस्कार है ये एंजेला मर्केल को क्यों दिया जा रहा है, तो साल 2015 और 2016 में जर्मनी के 1.2 मिलियन से अधिक शरणार्थी और शरण चाहने वालों का स्वागत करने के लिए ये सम्मान इनको दिया जा रहा है। ये जो पुरस्कार है नानसेन पुरस्कार, ये हर साल दिया जाता है। शरणार्थियों के लिए संयुक्त राष्ट्र के जो पहले उच्चायुक्त थे फ्रिजजॉफ नानसेन, इनके सम्मान में ये शुरू किया गया था। तो यहाँ से आप याद रखेंगे कि जो 2022 का नानसेन पुरस्कार है वो किसे दिया गया है, तो एंजेला मर्केल को दिया गया है। तो दोस्तों ये थे 6 अक्टूबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल की वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल की वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि हाल ही में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2022 से कैसे सम्मानित किया गया, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट था, स्वांते पैबो, और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूँ जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। ये है आज का क्वेश्चन, वर्ल्ड एनिमल डे कब मनाया जाता है, तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और दोस्तों सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.